परजाब भीयर्टी कॉंसलिंग का next step क्या होगा उसे जान लेना चाहिए क्योंकि ये काफी crucial हो सकता है आपका decision right or wrong हो सकता है major कारण क्या हो सकता है कि आप job के लिए eligible, government job के लिए eligible होना चाहते हो क्या आपने subject combination को prefer किया है या college को prefer किया है या fees को prefer किया है या आपनी बात है लेकिन मेरे हिसाब से आपको subject combination को prefer करना चाहिए क्या आपको वो subject combination मिल गया है जिसके जरीए आप eligible मर रही हो government job के लिए ये पिछले वीडियो में सब कुछ हो चुका है आज हम खड़े है किस phase पर stage पर के seat allotment process of first counselling is completed first counselling में जो seat allotment आपको होनी थी हो गई है आज ही अभी ये हुई है candidates can download their allotment letter from the website of law in using their credential and must report to allotted institute or college as per schedule that is from 15th September 22 to 17th September 22 तो आपने इस पहला गाम आपने क्या करना है कि आपने download करना है जो college आपको allot हुआ है तो वो allot क्या-क्या हुआ हो सकता है उसका ये diagram है allot में बोड़ने भी probability हो सकती है एक तो ये कि किसी को college allot नहीं हुआ कई students ये पूछ रहे थे कि sir हमने वो जो है एक ही जज़ा दो ही option फिल की है हो सकता है अगर rank पिछे है एक option फिल की है तो probability है आपको college allot ना हुआ हुआ हो यह पहनी category क्या बनी कि जिनको allotment नहीं रूई, वो उनोंने क्या वेट करनी है कि जब next counseling में जो खाली रह जाएंगी seats, सभी college ने report करना है, मैं अभी दिखाता हूँ, तो वो report करने के बाद आपको फिर choice filling के लिए कहा जाएगा, आपने जिनको allotment ही हुआ, आपने वो choice filling दु तो दूसरी category क्या है कि college allotment हो चुका है, और हो चुका है जहां तो आप satisfy हूँ, जहां not satisfied हूँ, college allotment से, आप college में गए हो report कर दिया, आपको 3-4 दिन 17 तक दिया गया है, तो आप report करते हो, report करके आपने, मतलब वहां जो वारतल आप होते हैं, हो सकता है कि पहले से आपने college क किया है और final किया है कि यही मुझे चाहिए, तो जो candidate है जिन्होंने final नहीं किया, वो college में जाते हैं, कई बार-बार, तलाब ऐसे हो जाते हैं, situation ऐसे बन जाती है, छोटी सी बात में हम irritate हो जाते हैं, तो ऐसे नहीं होना, लेकिन आपने staff को evaluate करना है, अच्छा staff चाहिए, qualified staff चाहिए, यह जरूरी है, तो report करते हुए, आप क्या-क्या probabilities कर सकते हो, कि अपनी subject combination को देख सकते हो, अभी तो आप satisfied थे, लेकिन आपने minor subject जब जाके पूछना है, next, आप college में पहुँच चुके हो, अब आप क्या करेगो, सबसे पहले आपकी verification होनी है, documents की, वो documents कौन से ले अपने सबसे पहले subject minor देखना है, कि क्या subject के लिए आप satisfy हो, mostly private college ने आपको छूड़ना नहीं है, क्योंकि नहीं भी है, तो create कर देना, आपका subject आपको मिल जाएगा, लेकिन government और aided college में probability है, क्योंकि वो by rule चलते हैं, sincere है, moral है, private college में कुछ भी हो सकता है, that is why private college, क्योंकि य सकते हैं, second है, आप वहाँ fees की बात करते हो, कि कौन-कौन सी fees है, कितनी है, examination fees शामिल है, नहीं शामिल है, इसके इलावा और खर्चे कौन से है, तो मैंने कोई और खर्चा तो नहीं देना, books का, resources का, whatever you want to ask, को आप पूछ सकते हो, private college से अगर हो सकता है, आप satisfy नो, distance से satisfy ना ह यह मैं बाते कर रहा हूं, कि आप report करने गए हो, और यह factor आपने देखी है, और इस से आप satisfaction से, not satisfaction में आ गए, कि मैं इस policy satisfy नहीं हो, मैं admission यहां नहीं लेना चाहता, तो आपने क्या कर रहा है, तो अगर तो आप satisfy हो, report कर दिया, यह सारे answer आपको सही मिल गए, कि आप fee structure ठीक subject combination minus, जो आप चाही था, मिल गया है, और आप satisfy हो गए हो, तो फिर आप reporting के बाद, आपकी इस category में आप पहुंचोगे, यहां आपने document verification करवानी है, आपने original document लेकी जाने है, कौन से document लेकी जाने है, वो अभी आपको दिखा रहता हम, फेक बात और याद रखनी है, कि कोई अभी college आपके original document रख नहीं सकता, that is why आप जो है, एक तो जो letter जाना, slip आपको allotment की है, वो issue होनी है, वो आप लेके जाओगे साथ में, उसके इलावा क्या-क्या होगा, यह पहले बता चुका हूँ, ठीक है, rank of candidate as per common interest test notified by गुर्णार्गजिव उनिवस्टी, slip होगी, admit card of common interest test printed copy of online application form, detail marks card of 10th class, detail marks card and degree of all examination, all examination में 10th आ रहा है, 10th प्लस 2 आ रहा है, graduation है, post graduation है, इसके इलावा कोई diploma, degree certificate course कूर्स किया है, आप ले जा सकते हो, वो इसलिए कि gap चो करना है का नहीं, mostly गुर्णार्गड़ी उनिवस्टी का college देंस एक gap certificate पूछा जाता है, बाकियों में कम जा नहीं, tractor certificate आपने लेके जाना है, original residence domicile certificate लेके जाना है, reservation जो है, अगर आपकी है, वो आपके लेके जानी है, rural अगर claim किया हुआ है, rural area का certificate वो आपने लेके जाना है, अगर अगर gap है, tension नहीं लेने का, जल्दी बन जाता है, college आपको time दे देगा, ठीक, आपने basic satisfaction देखनी है, any other certificate, अगर equivalence का है, वो लेके जाना है, जिसके इलाबा कम से कम आपके पास 4 से 6 photo, 4-5-6 photo होने चाहिए, passport size, photo ज़रूर चाहिए, एक college से मैंने रखा है, यह मगवा के रखा है, वो आप देख सकते हो, उन्हें कौन-कौन से document भांगे है, यह रहे, उन्होंने 10th है, 10 plus 2, graduation सट है, post graduation, अधार कार्ड of candidate mother and father, अधार कार्ड मेरे खर्वें, जहां आप जो scholarship है, वहाँ जरूरत होती होगी, लेकिन आपका email generate होना है, और आपका अधार कार्ड की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि कई तरह की assessment होती है, एश को data जाता है, कही जो government की agencies है, आपका data enrollment होने के बाद, वो मगवाते हैं, वो सकता है, university वे बगाती हो, that is why आपको अधार कार्ड लेकि जाना है, अपना mother का और father का भी, experience certificate, अगर आपने कही जॉब किया, gap को फिल करने के लिए, वो हो सकता है, character certificate हो गया, category हो गया, residence हो गया, college allotment slip हो गया, migration certificate, original if last class passed from other university, migration तभी चाहिए आपको, ठीक है gap certificate, तो ये total हो गये certificate, ये किन के लिए है, ये जो first category satisfy है, उनके लिए है, इन्होंने ये document verify करने है, जब ये document verify करेंगे, सबसे important बात वो ये देखेंगे, बाकी सब कुछ, mostly, ये भी residence का भी हो जाएगा, क्योंकि 85 है, 15 है, वो shift कर सकते हैं, private college वाले, government और aided वाले नहीं करेंगे, तो most important क्या देखना है, फिर DMC graduation के देखना है, कि आप minor और major के लिए eligible हो, particularly major, जिसके लिए आपने claim किया है, eligible हो, अगर नहीं है, तो आपकी seat जो है, वहां से cancel हो सकती है, अगर कोई, चलो ये बात नहीं करूँगा, तो ये बात हो गई कि आपकी verification हो गया, वहां पर आपने एक बात को धिहान में रखना है, कि जो आपके DMC में आपने as elective, elective 3 साल पढ़ा है, minor उसी को prefer की ये, ये मैं बहुत बार बता चुका हूँ, अगर ये ऐसे करते हो, तो आप government job के लिए, B.E.E.P. के बाद direct eligible हो जाते हो, इन्होंने ये ये जो verification हो गई है, आप satisfy हो गई हो, आपके examination fees जो जाती है, कम से कम ये 15,000 होती है, on an average, तो return fees लगबग 5,000 और 10,000 तो चार्स मिस्टर की लगबग 10 से 12 या 11,000 हो जाएगी आपके examination fees. तो क्या ये जो fees आप शामिल कर रहे हैं, उसमें शामिल है, prospectus generally वो उसको extra रखते हैं, prospectus की fees अलग से ही लेते हैं, इसके इलावा i-card, uniform, books, कई college अपनी अपनी policy बना सकता है, वो आपको अभी clear करनी होगी, कि आप इसके इलावा कोई भी charge, क्योंकि एक बार आप फस गए, कोई और charge तो नहीं है, क्योंकि एक बार आप फस गए, तो फिर आप shifting के चक्रों में नहीं पड़ते हैं, आप 2 साल वहीं निकाल लेते हो, बेशक ये provision होती है, कि एक साल पूरा करने के बाद आप college shift कर सकते ह हो, लेकिन जहां shift करना है, एक साल के बाद भी shift कर सकते हो, लेकिन अगर आपने, within university, अब shift कर सकते हो, लेकिन अगर दोनो college के principles अलोग करते हैं, वहाँ पर थोड़ा सा तंग किया जाता है, और बचा कहता है कि या, मैं यही रहना तो, that is why यही time है, कि आप सब कुछ clear करके अ education हो चुकी है, अब फीस भी पूरी हो गई है, उसके बाद आप prospectus ख्रीद हो गए, वहीं college में prospectus ख्रीदने के बाद form fill करोगे, form fill करने में आप अपना basic जो जैसे graduation के fill करते हो, वैसी होगा, यहाँ पर teaching subject जो most important, most important, बता रहा हूँ, कई बार बच्चे यहाँ पर कहते हैं, क तो final कीजिए, जब तक आपके examination form नहीं जाते, तो आप minor subject को final सोच सकते हैं वहां तक, तो आपको यार रखना होगा, कि आप form में final करना है, जो आप first sem के examination form fill करोगे, उसमें pedagogy subject जो लिखोगे, वो आपका final होगा, minor subject, major अभी हो जाएगा, तो इतनी flexibility है, that is why no need to get attention, तो इसके इलावा, आप जो है, prospectus है, form fill हो गया, और बात में आप fees deposit कराते हो, fees deposit के लिए, आपको full sem के लिए, कोई भी compel नहीं कर सकता, एक मैंने बात बताई थी, कि certificate original कोई institute नहीं रख सकती, दूसरी बात बता रहा हूँ, कि जो installment में fees, minimum two installment में एक fees को लेने की, की, जो है, rule है, तो आप अगर college से request करते हो, आप तंग हो, financially थोड़े week हो, तो आप तीन installment भी कर सकते हो, ये agreement से होगा, आपका application लिखनी पड़ती है, principle sign करता है, हो जाता है, तो ये, कई बार बच्चे इसको strategy भी use करते हैं, चलो 5000 में अभी जमा करवा देता हूँ, अगर मे यहां पर मेरे 50,000 बचने हैं, तो यहां पर ये, जो है, मेरे 5000 चले जाएंगे, ऐसे भी use कर लेते हैं, तो वो, वो कोई illegal नहीं है, illegal नहीं है, हाँ college की वो fees बनती है, वो 1000 ये 2000 जो भी rule है, इतना है, वो उन्होंने cut करने होते हैं आपके, तो हाँ, problem आपको government private में attending, non attending की है, इसका शायद अलग से video बना दू, attending इस बार focus किया जाएगा, government भी पंजाब में change हो चुकी है, vice chancellor भी थोड़े rigid हो चुके हैं, और NCT ने पार के according भी action लेनी है, that is why non attending वाले carefully सोच कर admission ले, कोई commitment जो है college करता है, लेकिन responsibility आपकी ही रहेगी हर हालत में, जो job कर रहे हैं साथ में वो ये पंगा मत लें, ये साफ कर रहा हूँ, हाँ, risk में हैं, वो ये फक्की बार बता रहा हूँ, तो ये हो गया, जब आपकी fees जमा हो गई है, एक category है, जो इनको allotment होई है, fees जमा जिनकी हो गई है, उनकी bead way and nation हो गई है, तो वो student अगर चाहते हैं, साथ में ही TET की त्य त्यारी मैं दोनों की त्यारी करवाँगा, आपके Sam की भी, जो difficult question है, जा brief में, easy में, घर बैटे आप समयना चाहते हैं, वो daily classes लगेगी, जा video डानूँगा, online class भी लगेगी, तो वो उनका सोच सकते हैं, कि वो TET की त्यारी करना चाहते हैं, वो साथ में आ सकते हैं, तो जो जिनों को कोई fees का पंगा, private college है, जी मैं government में लेनी है, मुझे distance दूर है, मैं attending, non attending का पंगा है, तो वो जहां report करने के वक्त, फिर not satisfy में आ गए हैं, अगर वो not satisfy में आ गए हैं, वो report नहीं कर रहे हैं, मतलब उन्हा ने not reported ही लिखवाया हैं वहाँ पर, तो मतलब अगर आप fees submit नहीं करवाते हैं, fees नहीं submit करवाते हैं, तो आप not reported ही हूँ, वो seat आपकी उस college में खाली ही रहे ही, बेशक अलाट होई थी, तो आप वहाँ छोड़के second counseling में जा सकते हो, second counseling में वही procedure रहेगा, कि मैं बता देता हूँ, दिखा देता हूँ, कि second counseling में आपको, पहले दिखा second counseling में, यह रहा, आज हुई है, यह, online allotment of seat pure, यह provisional on the basis of merit list choice provided by the candidate, यह हो गया आज, ठीक है, और reporting at allocated college, आप 17 तक अपने report करनी है, ठीक है, जिन्होंने report कर दी, it's okay, जिन्होंने report नहीं की, वो seats college की खाली मान लीजे रह गई, मान लीजे एक college में, 100 seat थी, और 50 fill हो गई, 50 खाली है, 50 खाली बची है, तो यह 50 खाली फिर यह बदा college सब जाएगा, last rate for reporting, filling unfilled seats by the college, यह आपने नहीं करना, यह जो, मानी जी किसी college की 50 seats खाली बची है, तो वो college ने report किसको करना है, युनिवस्टी को, गुर्णानक देर, युनिवस्टी को, जी, युनिवस्टी को, रिपोर्ट करना है, कि हमारी 50 seats खाली है, सभी पंजाब की colleges की information आगे, कि कितनी seats खाली रह गई है, वो जो खाली रह गई seats है, उनको फिर display किया जाएगा, on the web portal, through PI login, as well as send soft copy, चलो आपके जरूरत नहीं है, यहां पर, तो यह 19 तक, युनिवस्टी के portal प और information upload हो गई, कि अभी कितनी seats खाली है, इनमें वो students शामिल है, जिनोंने report नहीं किया, report ना कायबने का मतलब, fees नहीं submit पर आए, तो फिर university डिस्प्ले कर दीगी, students आपके लिए, display vacant seat for second counseling, कि इस college में इतनी इतनी seats vacant है, अब आप उसको फिर देखोगे, जो बच्चे, यहां नहीं थे, और report नहीं कि, वो second counseling के लिए, इसको देखेंगे, यहां पर, display होगी, 20th September को, ज्यादा दूर नहीं है, अभी दिली, application of qualifying degree marks by candidate for those candidates who have not provided marks before, first online, जिनके result, जहां result वेक्टर थे, जहां result आउट नहीं हुआ था, वो उनको मुकाफित दिया जा रहा है, आप कहने तरह attention है, तो यह यहां पर वो अपने marks हैं, fill कर सकते हैं, वो second counseling में शामिल हो गए, तो अब क्या है, कि यह वाला shifting of the college, यह line कुछ नहीं है, एक हजार रुपह दी बात की गई है, तो यह अगर आप reporter थे, satisfied थे, fees submit करा आदिया आपने, मैं पता रहा हूँ, कौन सी category ले लेके हम चले थे, number 1, not, जिसको allot नहीं हुआ college, जिसको allot हो गया, वो college में चला गया, college में जाके, वो satisfy हो गया, satisfy होने के बा आप में dissatisfy हो गया है, तो वो shifting के लिए जाएगा, जाके not satisfy है, तो रिटोर्ट रहेंगी, तो वो shifting के लिए नहीं है, वो not recorded ही रहेगा, यह अरो बलत लग गया, आपने fees submit करवा दी है, अब आप satisfy नहीं हो, shifting करना चाहते हो, तो उनके लिए 1000 रुपिया लगना है, आप फिर second counselling में यह रहा, कहा गया यह, the candidate who have been allotted the college as per first choice have to pay shifting fees 1000 in case they want to shift some other college in second counselling, यह बात पता लेती, इन second counselling का मतलब क्या है, कि अब वो जो dissatisfied थे shift करना चाहते हैं, तो वो भी second counselling में आ रहा है, अब देखें second counselling में कौन को है, एक तो not allotted बाले, एक जो report कर दी थी, fees जमा हो गई, अब shift करना चाहते हैं, एक जन्होंने report ही नहीं की, fees नहीं जमा गरवाई, वो भी second counselling में जा तो वो second counselling वाला जो चक्तर है, वो रहेगा, ये वाला, चिक, तो वो शुरू हो गई आपकी, आपने, कब तक आपने, जो second counselling में पार्टिस्पिट करना चाहते हैं, वो हाँ, 20 सक्तम्बर से conscious रहेंगे, 20 सक्तम्बर को यूनिवस्टी लेट नहीं हो रही, आमित कौट सर न आपने देखना है, 20 से अपने second counselling वालो ने 20 सक्तम्बर से रोडोज अटेंड करना है, मैं वीडियो भी बना दूगा, तो ये पहुंचते पहुंचते यहां पर आगई ये बातें हो चुकी है, online filling for major subject combination and colleges for the qualified candidate on the basis of vacant seats available in the institute after, ये सबसे important है, ये underline का भी underline कर लिए, जो भी ब अच्छा, student second counselling में participate करना चाहता है, उसने दोबारा twice filling करनी है, इसका मतलब है second counselling, जब तक अगर आप twice filling नहीं करते, अब आपने कहा, किसी ने कहा, मैंने एक college सर फिल किया, दो किये, तीन किये, जितने भी किये, जा आपने report की, आप shifting करना चाहते हो, जा नहीं की, अब आपने दोबारा फिल करनी है, अगर आपको लगता है, पहले बाली मेरी ठीक है, ये बात की बात है, लेकिन वो online दोबारा फिल करनी है, ये most important है, ये ही, इसको ही second counselling का central core area कहा, कहेंगे, online choice filling for major subject combination and colleges, दो चीज़े है, college and subject combination, for the qualified candidate on the basis, और ये बात मैंने पढ़ दी है, first counselling मे तो ये कव है, 20th September से 23rd September तर, अगर ये आप delay कर जाते हो, तो आप second counselling में शामिल नहीं हो, तो display of provisional merit list फिर 24th September को display हो जाएगी, फिर reporting के लिए आपको time दिया जाएगा, reporting of discrepancy online through email only, अगर किसी का subject या marks कोई गलत है, तो वो इस दें, 25th September को ठीक कर सकते हैं, तो इसके बार क्या होगा, display of final merit list 27th को हो जाएगी, और allocation जैसे अब होई है, of kind of against unfilled seat and de-reservation of seat category, de-reservation होती है, अगर कोई reserve seat खाली रह गई है, तो next वो किस category, किस बच्चे को, जब किस sub category को जानी है, वो एक अलग से वीडियो है बनाया, de-reservation policy of Punjab, वो देख सकते हैं, जरूरत नहीं आपको पढ़ेगी, जब job आपने लेनी है, तब जरूरत पढ़ेगी, तो de-reservation of seats of category unfilled due to non availability of candidate in the particular category as per policy, ये मैंने बता लिया है, रिपोर्टिंग फिर हो क्या होगी, 29 से 3rd October तक आपने फिर रिपोर्ट करनी है, उसके बाद open होना है, नहीं होना है, अभी तक कोई वो नहीं है, हाँ, management quota की चलेगी, उसका बाद में वीडियो बना देगा, कि management quota कैसे fill होना है, यहां तक मेरी ख्याल में अगर आपका कोई question है पूछ सकते हो, तो ये हो गया आपका second counseling का, ये जो आपने बातों का ध्यान रखना है, document जो आप मैंने बता दिये वो आपने लेके जाने हैं, जिन जिन बातों का आपने ख्याल रखना है, fees का है, subject combination का, satisfaction का है, ये factor है, वो आ दावा आपका कोई question हो, कि आपने क्या करना है, जब college में कुछ गड़बड होती है, उसके regarding आपको phone भी आपको दिया गया है, वहां पर phone करके भी पूछ सकते हो, तो question भी पूछ सकते हो, हाने मैंने सीधे पीछे नहीं देख आया हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको पार्ट होगा, मतलब दो निशाने होगे, एक तीर से है, अगर आप लगाना चाहते हो, आप जोईन कर सकते हो, यही ऐसे ही online class लगाँगा, मैं कोशिश है कि दो-चार दिन में online एक trial class लगाँगा, आपको guidance इसके regarding admission के दुरान जो चाही आपको दूँ, तो उससे हमें जो check भी होजेगा, फिर सीद्धा आपको जो है paper की त्यारी है, mcq question है, concept clarity है, कैसे solve करना है, strategies क्या है, वो सारा कुछ बताऊगा, तो आप जुड़े रह सकते हैं, अगर आप चाहते हो, dr. तीर सिंग, learn to actualize, thank you.